नमनेस आफटर नीरिप्लेस्मेंट विल इट गेट बेटर ये एक ऐसा सवाल है जो बहुत लोग पूछते हैं नीरिप्लेस्मेंट सजरी के 50% से ज़्यादा लोग जो है वो ये एसास करते हैं कि सजरी के बाद मेरे घुटने का बहार का एरिया नम फील होता है सुन रहता है तो पहली चीज़ से बताना चाहूँगा येस ये बड़ी अनॉइंग फिलिंग है बड़ी फ्लस्टेटिंग फ होती है हमारे जांग से हमारी थाय एरिया से एक सेफनस नर्व है जिसकी इंफराप्रेलर ब्रांच है जो की अंदर से बाहर की और जाती है और हमारा जो नीका जो इंसीन है जो सकार है वो सेंटर से चलता है तो ये पतली बाल के साइज की एक नर्व है जो उसमें कटती है ज हाथ रख रहा हूँ या कपड़े पहन रहा हूँ मुझे एसास ही नहीं हो रहा वहाँ पर किया है और उससे बहुत वह गवरा जाते हैं लिकिन आप पोई जानकर खुशी होगी कि जैसे से समय बढ़ता है हमेरे आसपास के जो एरियास हैं वो उसकी हिलिंग करते रहते हैं और दिरे दिरे जो इतना बड़ा एरिया था वो बहुत छोटा बन जाता है और दिरे दिरे करके पूरा गायव हो जाता है इसमें कोई पेन नहीं होती है और उससे जादा ये कोई नमनेस आफ फिंगर टिप्स नहीं है कि मेरे को ठंडे गरम का पता नहीं चलेगा ये एक हमारी देन चेहरे के अंदर इससे कोई तकलीफ नहीं आएगी तो जोड़ी आपको नमनेस है वो समय के साथ सेटल कर जाएगी अगर उस जगे कोई स्किन रैश ये अलर्जिक रैश बनता है तो अपने डॉक्टर से मिली है वो आपको उस पे लगाने के लिए कुछ क्रीम्स देंगे जिससे कि वो रैश भी सेटल कर जाएगा और मेजरिटी 95% केसिज में ये नमनेस एक साल के अंदर-अंदर खतम हो जाएगी अगर कुछ परिशिंट्स में रहता भी है तो उन सब को मैं कहता हूँ कि आपके नी रिप्लेस्मेंट सर्जिक है इतने सारे positives और benefits हैं कि ये हलका सा compromise जो हुआ या वो कभी एहसास भी नहीं होगा because जो जीवन आपको मिलेगा वो इतना खुछ दायक होगा that you will always reckon and you will always feel positive about it कि मैंने नी रिप्लेस्मेंट सर्जिरी कराई और मुझे अपना दूसरा बच्पन मिल गया झाल